योगे योगे तवस्तरम बाजे बाजे हवामहे सखाय इंद्रमोतये। सभी को नमस्कार। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर वैदिक योग विज्ञान के इस त्रिदिवसीय राष्ट्रीय कार्यशाला के द्वितीय सत्र बौद्धिक सत्र में मैं आप सबका अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। हमारे बीच इस कार्यक्रम के अध्यक्षता कर रहे प्रख्यात चिकित्सक, द्रव्य गुण विभाग के पूर्व अध्यक्ष तथा संप्रति आयुर्वेद संकाय काशी हिंदू विश्वविद्यालय के माननीय संकाय प्रमुख जी प्रोफेसर कमल नयन द्विवेदी जी इस सत्र की अध्यक्षता कर रहे हैं। आप हमारे इस केंद्र के संचालन समिति के भी आप वरिष्ठ सदस्य हैं। मैं इस केंद्र की ओर से आपका अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। हमारे बीच इस कार्यक्रम में सारस्वत अतिथि के रूप में प्रोफेसर रविंद्र नाथ भट्टाचार्य जी, जो संकाय प्रमुख हैं कला संकाय कलकत्ता विश्वविद्यालय, आप पधारे हैं। मैं आपका अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। इसी क्रम में आज हमारे बीच जो मुख्य वक्ता हैं डॉक्टर कृष्ण मुरारी त्रिपाठी जी, आप पूर्व उपनिदेशक योग साधना केंद्र मालवीय भवन काशी हिंदू विश्वविद्यालय तथा आप हमारे इस केंद्र में भी आपका सहयोग प्राप्त होता रहता है। कोर्स कंटेंट डेवलप करना तथा अन्यान्य योग विषयक जो भी जो व्यवस्था है उसमें आपका बहुत सहयोग मिलता है। मैं आपका अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। हमारे इस सत्र के संयोजक और हमारे संचालन समिति के सदस्य प्रोफेसर मृत्युंजय देव पांडे जी, जो केमिस्ट्री डिपार्टमेंट विज्ञान संस्थान काशी हिंदू विश्वविद्यालय के हैं, मैं आपका भी अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। हमारे सम्मुख प्रोफेसर श्रवण कुमार शुक्ला जी हैं, जो कृषि विज्ञान से जुड़े हुए हैं। डॉक्टर राहुल सिंह जी, डॉक्टर पवन पांडे जी पूर्वांचल विश्वविद्यालय, doctor S L Maurya sir जो हमारे इस केंद्र में गणित के गेस्ट फैकल्टी हैं, प्रोफेसर एच एच अवस्थी जी जो इस केंद्र से हमारे अतिथि अध्यापक हैं और विज्ञान आयुर्वेद संकाय में आप आचार्य हैं, श्री दिनेश सिंह जी, और हमारे इस जो कार्यशाला में प्रशिक्षकगण हैं जिज्ञासा ठाकुर, महावीर शुक्ला जी, निगम देवी, रामेश्वर प्रसाद डोंडे, केशर, निर्भर साहू, योगाचार्य अंजना त्रिपाठी, रामेश्वर प्रसाद डोंडे और जितने भी हमारे प्रतिभागी गण हैं, मैं सबका समवेत रूप से इस सत्र में अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। आप उद्घाटन सत्र में योग के विषय में योग का जो वेदों से लेकर के योग की परंपरा कैसे विकसित हुई, उसका जो परिचयात्मक स्वरूप और बौद्धिक जो चिंतन है वो आप कल आपने सुना। हमारे मुख्य वक्ता प्रोफेसर कृष्णकांत शर्मा जी ने वे वेद से लेकर के जो योग के जो स्वरूप, अष्टांग योग, हठ योग, राजयोग, गीता में भी जो योग के जो प्रमुख जो योग के स्वरूप हैं उन पर भी प्रकाश दिया। तो शास्त्रीय जो योग का जो स्वरूप है उसके संदर्भ में उन्होंने संदर्भित किया। और जो कल मुख्य अतिथि थे मोतिहारी महात्मा गांधी विश्वविद्यालय मोतिहारी के जो कुलपति जी प्रोफेसर संजय श्रीवास्तव जी ने भी बहुत सुंदर ढंग से पूरे विश्व में जो योग का संदर्भ लेते हुए भारत का जो सम्मान विश्व योग दिवस के क्रम में जैसे बढ़ा और उसका जो एक कूटनीतिक और राजनीतिक जो उसका लाभ है वैश्विक क्रम में जो प्रभाव बढ़ा है इस योग के माध्यम से, वो किस रूप में बढ़ा उस पर भी उन्होंने बड़ा सुंदर ढंग से अपने व्याख्यान दिया था। और हमारे संकाय प्रमुख संस्कृत विद्या धर्म विज्ञान संकाय के संकाय प्रमुख जी ने अध्यक्षता करते हुए बहुत सुंदर ढंग से शास्त्रीय उद्बोधन के साथ योग के समग्र विवेचन को उपस्थापित किया था। संजय श्रीवास्तव जी ने एक बात कही थी कि योग या हमारी भारतीय जो ज्ञान परंपरा है इसको पेटेंट करने के लिए भी अमेरिका आदि देशों में दो हज़ार एक और कुछ एक दो और उन्होंने संदर्भों का उल्लेख किया था कि कुछ जो आसनों का जो है पेटेंट करने का क्रम था और उसको पेटेंट करने के लिए जब क्रम हुआ तो भारत सरकार उसके तरफ सन्नद्ध हुई और उसके लिए एक एक अलग विंग डेवलप हुआ भारत सरकार के मंत्रालय के द्वारा जो दिल्ली में स्थापित है और उसमें हमारे काशी हिंदू विश्वविद्यालय के आचार्यों का उसमें योगदान रहा। उसमें एक द्रव्यगुण विभाग के प्रोफेसर जोशी जी का, प्रोफेसर के के शर्मा जी का और अन्य लोगों का योगदान रहा, जिसके कारण से <clears throat> patent होने से बचा। तो ये भी हमारे इस विश्वविद्यालय की महत्ता को भी द्योतित किया।
आज जो व्याख्यान का क्रम ये था कि योग का जो चिकित्सीय जो पक्ष है, जैसा कि योग तो मूलतः एक स्पिरिचुअलिटी की ओर हमें द्योतित करता है, जो प्रेय से श्रेय की ओर उन्मुख करता है। प्रेय से श्रेय की ओर उन्मुख करना योग का मूल एक तरह से उसका उद्देश्य है। और जो आत्म तत्व से आत्म तत्व को प्राप्त करते हुए परमात्म तत्व की ओर उन्मुख करता है, जो हमारे पुरुषार्थ जो चतुष्टय में धर्म अर्थ काम को समग्रता के साथ विकसित करते हुए परम तत्व को, मोक्ष तत्व को प्राप्त कराता है। ये हमारा योग शास्त्र का मूल ध्येय है। आज वर्तमान में योग विद्या या योग विज्ञान का जो कंसेप्ट है वह हमारे शारीरिक स्वस्थता को विशेष रूप से आज, क्योंकि वर्तमान में वैश्विक क्रम में भौतिक चीज़ों को विशेष रूप से बल देता है समाज, क्योंकि हम हमारा शरीर सबसे पहले स्वस्थ हो तो स्वस्थ के लिए आसन है, प्राणायाम है, तो आसन और प्राणायाम को महत्व देते हुए आज विशेष रूप से योग पर बल दिया जा रहा है। और यह भी चर्चा हुई थी कि जो यम नियम के जो जो यम के पांच भेद है, नियम के जो पांच भेद है, उनको भी साधने की आवश्यकता है। यम के पांच नियम जो अहिंसा, सत्य, स्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह, तो इनके साथ साथ जो नियम है शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान, तो इनको भी हमें आत्मसात करते हुए आगे बढ़ना है। तथापि आज के जो जो व्यस्ततम जो दौर है, जो हमारी दिनचर्या है, वो हमारी योग के क्रम में कैसे व्यवस्थित हो। आज हम सब सुबह जो है छः बजे से लेकर के सवा सात बजे तक जो योग का अभ्यास किए, मैं स्वयं ये महसूस कर रहा था कि उतने देर में जब योग से अभ्यास करके जब अभ्यास होने के अभ्यास करने के बाद मन बड़ा एकाग्र हुआ, बड़ा मन शांत हुआ और लगा कि नहीं, हमें ऐसा नित्य करना चाहिए। हम स्वयं हैं, हम यहाँ से उपदेश दे रहे हैं, कह रहे हैं, लेकिन नित्य योग का अभ्यास नहीं कर पाते। तो ये चीज़ें हमें अपने रूटीन, नियमित अपने दिनचर्या में कैसे हम इसको शामिल करें, इसको इन कार्यशालाओं के माध्यम से ये एक हमें सीख मिलती है। हमें हमारा आहार व्यवहार भी सही हो, उसके लिए आप, आपने चना, मूंग और गुड़ खाया, कल ये जो चना है कल अंकुरित चना आपको खाने को मिलेगा, तो चना और मूंग, तो ये क्या है, एक सिंबॉलिक क्रम में, एक प्रतीकात्मक क्रम में एक हमें दृष्टि ये दी जाती है कि हमें इस प्रकार का दिनचर्या नित्य हम डेवलप करें। हम प्रातः बहुत लोग हैं कि सूर्योदय के पहले उठते हैं, बहुत लोग हैं सूर्योदय के बाद उठते हैं। सूर्योदय के पहले उठने का हमारे शास्त्रों में बहुत महत्व बताया गया और हमारे धर्मशास्त्रों के छोड़ें आयुर्वेद में भी उसके बहुत महत्व को बताया गया कि ब्राह्म मुहूर्त में हम उठते हैं और जो चिंतन करते हैं, जो अध्ययन करते हैं, जो ध्यान करते हैं, वो ब्राह्म मुहूर्त के बाद के काल से दस गुना वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो ये सब जो चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें जो हमें समग्रता से हमारे जीवन को पूर्ण बनाने में सहयोग प्रदान करते हैं। तो हमारा आहार व्यवहार अगर सही रहेगा तो हमारा स्वास्थ्य अनुकूल रहेगा, मन हमारा शुद्ध होगा और मन जब शुद्ध होगा तो हम एक समग्र, एक संपूर्ण मानव की परिकल्पना को हम आत्मसात करेंगे। और जब मन जब पवित्र होगा तभी हम जो यम नियम के जो साधन है उसको भी सही ढंग से करेंगे। यद्यपि यम नियम के माध्यम से ही मन की शुद्धता होती है, क्योंकि मन की शुद्धता हमारे यहाँ शास्त्रों में उसको बहुत महत्व दिया गया है। मन एवं मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयो, बंधन और मोक्ष का जो कारणभूत जो है वो मन है। तो मन कैसे शुद्ध हो, इसके लिए हमारे यहाँ वेदों में एक शिव संकल्प सूक्त है, यजुर्वेद में है। वो प्रत्येक जो छह मंत्रों में अंतिम जो जो पद है, तन्मे मनः शिव संकल्पमस्तु, वह मेरा मन, तत् मे मनः, वह मेरा मन शिव संकल्पमस्तु, शिव संकल्पवान होवे, शुभ संकल्प लेने वाला हो। तो शुभ संकल्प तब होगा जब मन हमारा शुद्ध होगा। और मन शुद्ध और पवित्र कैसे होगा? जब शरीर हमारा स्वस्थ होगा। एक शुद्ध शरीर में, स्वस्थ शरीर में ही एक शुद्ध मन स्थापित होता है। मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा क्योंकि यहाँ पर हमारे बीच वक्ता के क्रम में के एम त्रिपाठी जी हैं और हमारे आज के जो अध्यक्ष हैं वो यो वो आयुर्वेद के एक बहुत बड़े विश्व विश्रुत विद्वान हैं। उनका हम सब आशीर्वचन और उनका पाथेय हमको प्राप्त होगा। डॉक्टर के एम त्रिपाठी जी मुख्य वक्ता के क्रम में हैं, उनका भी हमें पाथेय प्राप्त होगा। मैं पुनः समवेत रूप से आप सबका अभिनंदन करता हूं। जयतु संस्कृतम, जयतु।